हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आपका AshaVerma FoodVlogs में। आज हम बहुत अच्छा सा healthy drink लेकर आए हैं, झटपट भी बन जाता है और स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर ये देखिए, हमने इतनी सौंफ ली हुई है, दो इलायची हरी वाली ली हुई हैं, इसी में हम डाल दे रहे हैं। इतनी हमने ली है किशमिश, यानी इतनी किशमिश और इतनी इलायची और सौंफ हो गई हमारी। अब हम क्या करेंगे, इसको हम भिगोएंगे। तो एक बार इसको हम अच्छे से धुलेंगे। तो चलिए इसको झटपट धुल लेते हैं। किशमिश को अच्छे से धुल लिया है और अब इसमें हम क्या करेंगे, ये जो सौंफ है और इलायची है इसको भी हम इसी में डाल देंगे। थोड़ा सा इसका मुंह खोल देते हैं जिससे ये अच्छे से जो है ना ये फूल जाएंगे इसके दाने जो। बस इस तरह से थोड़ा सा ऐसे करके डाल दीजिए। हमने क्या है, सौंफ और हरी इलायची मतलब फुल ली है खड़ी वाली। अगर आपके पास इलायची का पाउडर हो और सौंफ का पाउडर हो तो आप इसको दोनों को अभी नहीं डालिएगा, यानी इलायची और सौंफ का अगर पाउडर है आपके पास तो दोनों को अभी नहीं डालिएगा, बाद में डालिएगा। केवल किशमिश जो है इनको हम भिगो लेंगे। तो कितनी देर के लिए भिगोना है इनको, आप एक घंटे के आसपास बढ़िया से इनको भिगो दीजिए। कुछ लोग क्या करते हैं, इलायची और सौंफ को क्या कहते हैं डायरेक्ट पीस लेते हैं। हम इसको इसलिए भिगो देते हैं जिससे दोनों का अर्क क्या कहते हैं बढ़िया पानी में आ जाए। तो अब तीनों चीज़ों को हम अच्छे से भीगने देते हैं एक घंटे के लिए। जब अच्छे से एक घंटे भीग जाएंगे फिर हम आपसे मिलते हैं। अब ये देखिए कितना बढ़िया फूल गया है सब, तीनों चीज़ें बहुत बढ़िया से फूल गई हैं। अगर आप इसको पानी को खुशबू लेंगे ना, बहुत बेहतरीन खुशबू आ रही है सौंफ वगैरह की, सबकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। इससे क्या है ना, पूरा अर्क बढ़िया सा अपने जूस में आएगा। तो ये देखिए है ना, ये देखिए है ना कितना बढ़िया फूल गई हैं। तो अब ये पीसने में भी आसानी रहती है इसको। तो चलिए अब इसको हम पीसेंगे। और साथ में पता है हमने क्या किया है, हमने आधा घंटा के लिए ये चिया सीड्स थे इनको भी हमने भिगो के रख दिया था। आधा घंटा में अच्छे से ये भीग जाते हैं, आधा घंटा चालीस मिनट में आराम से भीग जाते हैं। कम से कम आप इसको आधा घंटा का समय दीजिएगा तो अच्छे से ये फूल जाते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया से ये फूल गए हैं। तो अभी इनको एक साइड में रखते हैं।
और मिक्सी का एक जार लेंगे और इसमें देखिए पानी ज़्यादा है नहीं तो पानी सहित हम डाल देंगे। अगर ज़्यादा पानी हो तो बहुत पानी इसमें मत शुरुआत में पीसते समय रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा पानी रहेगा ना तो पीसने में दिक्कत हो जाती है, फिर उतना महीने नहीं पिसता है। तो बस इसको पूरा इसमें ऐसे डाल लेते हैं। अब ये देखिए इसमें हमने डाल दिया है। अब किशमिश हमारी मीठी होती है तो अगर आप मीठा थोड़ा अवॉइड करते हो तो इसमें मीठे में कुछ मत डालिए, बस इसी को पीस लीजिए। और अगर थोड़ा मीठा पसंद करते हो तो इसमें या तो शहद डाल लीजिए, या तो थोड़ा गुड़ डाल लीजिए, या तो चीनी डाल लीजिए। तो यहाँ पर हम थोड़ी चीनी का इस्तेमाल करेंगे, तो बस स्वाद के मुताबिक आप इसमें चीनी डाल लीजिए, जितना आप कम ज़्यादा मीठा पसंद करें। तो यहाँ हम इतने छोटे छोटे तीन चम्मच हमने चीनी डाल दी है। आइए अब इसको हम पीस लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा हो गया। हम चम्मच ले लेते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितनी अच्छे से पिस गया है। किशमिश अच्छे से फूल गई थी, इसलिए ये देखिए बिल्कुल भी खड़ी खड़ी किशमिश नहीं है, थोड़ी बहुत है। तो फिर उसको भी हम बताएंगे कि इसको भी कैसे यूज करना है। तो ये देखिए इस तरह से हो गया। तो ये थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें चलिए थोड़ा सा हम पानी भी मिला लेते हैं। अभी हम एक गिलास पानी डाल रहे हैं। पानी आप अपने आवश्यकता अनुसार ही डालिएगा, जितने में बढ़िया सा शरबत तैयार हो। तो फिलहाल हम यहाँ पर रूम टेम्परेचर वाला पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि आजकल सर्दियाँ शुरू हैं तो रूम टेम्परेचर वाला पानी ले लीजिएगा। अगर मान लो गर्मियाँ हैं तो बढ़िया ठंडा ठंडा पानी लीजिए, आइस क्यूब लीजिए, फिर शरबत का आनंद लीजिए। लेकिन अभी क्या है, सर्दियाँ चल रही हैं तो रूम टेम्परेचर वाला पानी डालकर हम शरबत का आनंद लेंगे। तो अभी देखिए हमने इतना पानी डाल दिया है। अब इसको हम छानते हैं, फिर जब घटेगा पानी तो फिर हम और डालेंगे। अब कोई भी एक बर्तन आप ले लीजिएगा अपनी सुविधा अनुसार, जिसमें आपको लगे कि इसमें बढ़िया सा शरबत छनकर आ जाएगा। इसमें हम बड़ी छन्नी का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि छोटी छन्नी होती है तो इस तरह का शरबत जो है ना वो छानने में बहुत दिक्कत होती है। बड़ी छन्नी में अच्छे से छन जाता है। बस ये देखिए इतना आ गया। अब हमको चम्मच का भी सहारा लेना पड़ेगा। तो इसको इस तरह से करते जाएंगे और जूस जूस जो है वो बढ़िया नीचे आ जाएगा। अभी जो ऊपर आएगा ना, इसको भी हम आपको बताएंगे कि बचे हुए हिस्से को आप बढ़िया सा कैसे यूज करें।
अभी देखिए इस तरह से छन गया है। अभी ये हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है तो अभी इसको हमको और पानी डालना पड़ेगा। अगर पानी ही हमको डालना है तो क्यों ना हम इसको फिर से मिक्सी के जार में ही वापस डाल देते हैं और इसको जितने आवश्यकता होगी उतना ही हम इसमें मिक्सी में फिर से पानी डाल देंगे, है ना। तो अब इसमें हम पानी डालते हैं। अभी हम एक गिलास पानी और डाल दे रहे हैं। पानी की मात्रा आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा, कम ज़्यादा। अब बस ये देखिए हमने फिर से इसमें पानी डाल दिया है और इसको फिर से हम इसमें ऐसे करके डाल देंगे। एक बार इसको हम और अच्छे से छान लेते हैं। अभी भी आप सोच रहे होंगे अब इसको हम फेंक देंगे, तो अभी हम इसको फेंकेंगे नहीं। अब आप इसको क्या करिएगा, इसके दो तरीके हैं यूज करने के, ये बचे हुए हिस्से को। पहला तरीका क्या है, इसको अच्छे से इसका पानी ऐसे ऐसे करके आप निकाल लीजिए और इसको धूप में सुखा लीजिए। सुखाने के बाद फिर इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद जैसे आप दूध गरमाएं तो उसमें थोड़ा सा इसको चूरन को यानी पाउडर को डाल दीजिएगा, फिर इसका इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो एक ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, जो हम फटाफट अप-, अपना लेते हैं, वो क्या है, हम इसको लेंगे पानी, जैसे मान लो दो गिलास पानी है तो एक अच्छे से उबाल आ जाए, फिर इसको धीमे धीमे उबलने दीजिए। जब दो गिलास का एक गिलास पानी रह जाए तो बस फ्लेम को बंद करिए। जब पानी हल्का हल्का गुनगुना रह जाए तो इसको छान लीजिएगा, फिर उस पानी को पी लीजिएगा। एक ये तरीका है जो हम ज़्यादातर यही अपनाते हैं। तो बस इसको अभी फेंकेंगे नहीं, इसको हम रखते हैं साइड में। तो अब ये देखिए इतना हमारा बढ़िया सा जूस तैयार हो गया है और पानी भी इसमें सफिशियंट है, इतना पानी पर्याप्त है। ये देखिए कितना बढ़िया सा दिख रहा है। अब आप एक गिलास ले लें या जिसमें आपको पीना हो वो एक बर्तन ले लें और उसको इसमें डाल दें। सर्दियां होती तो बढ़िया है, आप इसमें आइस क्यूब डाल लेते, लेकिन सर्दियां नहीं है तो बस इसी तरह से हम फुल एंजॉय करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा खाली रखिए क्योंकि इसमें अभी हम चिया सीड्स भी डालेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया फूल हैं, बहुत हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। तो बस दो चम्मच इसमें हम भर के डाल देंगे, दो चम्मच सफिशियंट है। और बस इसको आप मिला लीजिए।
ये देखिए, इस तरह से है, इतना गाढ़ा गाढ़ा बन गया ना झटपट healthy drink. तो आप भी इस तरह से बनाइएगा और बताइएगा जो आज हमने ये ड्रिंक की रेसिपी आपके साथ शेयर की है आपको कैसी लगी है। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और अच्छी healthy tasty और बहुत ही इजी रेसिपी के साथ। तब तक see you, take care, bye bye.